हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 Histography इतिहास लेखन का lesson by lesson important topics कर रहे हैं, जिसके अंदर में आज हम टॉपिक नंबर सेवन पढ़ने जा रहे हैं। टॉपिक नंबर सेवन हमारा है भारतीय इतिहास लेखन में Cambridge school. दोस्तों, Cambridge school का जो टॉपिक है इंपॉर्टेंट है और अक्सर Exam में पूछा भी जाता है। Cambridge school है क्या, या क्या किसी प्रकार का स्कूल है? ये नहीं, बिल्कुल भी ये स्कूल नहीं है। नॉर्मली एक मान के ये चलिए कि कैम्ब्रिज से संबंध रखने वाले कुछ इतिहासकारों का समूह, ठीक है, जो अलग-अलग विषयों पर टिप्पणी करता है, उस इतिहासकारों के समूह को Cambridge school के नाम से जाना गया। इन्होंने भारतीय राष्ट्रवाद के संदर्भ में और अलग-अलग विषयों पर टिप्पणी करी, जिसके कारण से आज आप, आप MA History के अंदर में इसको स्टडी कर रहे हो। देखते हैं इसकी शुरुआत कैसे हुई। तो 1960 के दशक में, ठीक है, कैम्ब्रिज इस कैम्ब्रिज के अंदर में मतलब इस विचारक धारा का शुरुआत हुआ, जिसके अंदर में मेनली जो विचारधारा का प्रभाव देखने के लिए मिलता है, साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद से काफ़ी ज़्यादातर प्रभावित थे, भारतीय राष्ट्रवाद के विरोधी थे। इस विचारधारा का उदय जो हुआ, मेन इतिहासकार अगर देखोगे तो गेलघर, रॉबिन्स और अनिल सील जैसे इतिहासकारों का नाम आता है, जिनके थ्रू ये विचारधारा का उदय हुआ। ठीक है, समझ में आता है दोस्तों, ये नॉर्मल बेसिक है। उन्होंने भारतीय राष्ट्रवाद को टारगेट किया, उन्होंने भारतीय राष्ट्रवाद की जो कुरीतियां थी उसको सबके सामने लाने की कोशिश करी। भारतीय राष्ट्रवाद की कुरीतियां क्या थी, तो ये हम बोलते हैं कि भारतीय राष्ट्रवाद का जो युग था भारत की राजनीति के अंदर में वापस से इस्टेब्लिश होने का एक मार्ग के तौर पे देखा गया। ठीक है, भारतीय राष्ट्रवाद मतलब जैसे देखो, ईस्ट इंडिया कंपनी या फिर ब्रिटिश सरकार क्या कर रही है, भारत के अंदर में राज कर रही है। ठीक है, ब्रिटिश सरकार हमारे भारत के अंदर में राज कर रही है, शासन कर रही है। तो अगर वापस से आपको राज करना है तो इनको राजनीतिक व्यवस्था से हटाना पड़ेगा। तो इतिहासकारों द्वारा, जो Cambridge school के इतिहासकार थे, उनके द्वारा ये माना गया कि राष्ट्रवाद का जो युग है भारत के अंदर में, भारतीय राजनीति के अंदर में, वो भारतीय राजनीतिक को वापस से स्टैब्लिश करने की एक प्रक्रिया के तौर पर देखा गया। ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। आगे मैं बात करूं तो कहते हैं कि साम्राज्यवाद और राष्ट्रवाद में किसी प्रकार का अंतर्विरोध नहीं है, जबकि जो आम इंसान है, जो जनता है, वो दूर से देखकर ये लगता है कि राष्ट्रवाद जो है, ठीक है, और जो राष्ट्रवाद और उसके साथ साथ में साम्राज्यवाद जो है, वो दोनों क्या है, एक दूसरे के अंतर्विरोधी हैं, जबकि ऐसा नहीं है। ये Cambridge school के इतिहासकारों ने बताया। इसका रीज़न क्या था, यहाँ पे आगे हम डिस्कस करेंगे। तो कहते हैं कि भारत में राष्ट्रवाद का जन्म किस प्रकार से हुआ, इसके बारे में वो डिस्कस करते हैं। तो इसके दो स्टेप बताते हैं कि दो स्टेप्स के कारण से भारत के अंदर में राष्ट्रवाद आया। अगर ये दो स्टेप अंग्रेजी सरकार नहीं लेती तो ये राष्ट्रवाद नहीं आता। इसका रीज़न पहला स्टेप बताते हैं कि सत्ता का केंद्रीकरण। जो अंग्रेजी सत्ता था उसका सरकार ने क्या किया, केंद्रीकरण कर दिया कि सभी तक उस सत्ता का पहुंच हो। पहला रीज़न ये दिया गया। दूसरा रीज़न ये दिया गया कि प्रतिनिधित्व का अधिकार दिया गया, राजनीतिक जो राजनीति प्रतिनिधित्व था उसका अधिकार दिया गया, जिसके कारण से भारत के अंदर में राष्ट्रवाद का उदय हुआ। ये दो रीज़न बताए गए अंग्रेजी सरकार के द्वारा। जबकि इसको थोड़ा सा टॉपिक से हटकर मैं बात करूं तो कई बार जब आप भारतीय राष्ट्रवाद को पढ़ोगे तो ऐसा नहीं माना जाता है कि ये अंग्रेजी सत्ता के आने के बाद ही भारतीय राष्ट्रवाद का उदय हुआ।
ठीक है, कई सौ साल पुराने, कई हज़ार साल पुराने भारत के अंदर में राष्ट्रवाद का जन्म था, ऐसा माना जाता है। ठीक है, जबकि जो अंग्रेजी इतिहासकार जितने भी रहे उन्होंने ये दिखाने की कोशिश करी कि अंग्रेजों के कारण ही भारत के अंदर में राष्ट्रवाद की भावना आई। ठीक है, अब देखो सत्ता का केंद्रीकरण क्या होता है। सत्ता का केंद्रीकरण करने का मतलब ये कि सत्ता की जो पहुंच है वो सभी लोगों तक हो और सभी लोगों का पहुंच सत्ता तक हो। इस तरह से सत्ता का केंद्रीकरण कर दिया, सत्ता का पूरा जो शक्ति है एक जगह सीमित कर दिया और सभी लोगों का उसके ऊपर में एक तरह से चैन जैसा बना दिया कि सभी एक दूसरे से इंटरलिंक है इस तरीके से। और राजनीतिक प्रतिनिधित्व मतलब वहाँ पे इस तरह का अधिकार देना जो एक व्यक्ति, एक आम इंसान भी आगे चलकर कुछ बन सकता है, कुछ कर सकता है, वहाँ पे अपना प्रतिनिधित्व खड़ा कर सकता है, तो राजनीतिक प्रतिनिधित्व का अधिकार देना। और इन दो स्टेप्स के कारण से भारत के अंदर में राष्ट्रवाद का उदय हुआ, ऐसा कैम्ब्रिज के स्कूल के जो इतिहासकार थे उनका मानना था। आगे मैं बात करूं तो औपनिवेशिक काल में भारतीय समाज में ऊपर से नीचे तक विभाजित था। जो भारतीय समाज था पूरा, जो भारतीय वर्ग व्यवस्था था वो ऊपर से नीचे तक, मतलब उच्च से निम्न वर्ग पूरी तरह से डिवाइड था। ठीक है, पहले से ही यहाँ पे ये अपने आप को क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं। साथ साथ में वो कहते हैं कि भारतीय राजनीतिक स्थानीय और क्षेत्रीय महारथियों के बीच विभिन्न गुटों में बटा हुआ था। जो भी भारत के राजनीतिक में बड़े बड़े नेता थे वो आपस में बटे हुए थे, वो दूसरे को क्या बांटेंगे या कुछ क्या करेंगे, ये चीज़ें देखने के लिए मिलता है। साथ साथ में Cambridge school ये भी कहता है कि एक समय ऐसा आ गया था भारत के अंदर में जब सारे जो बड़े बड़े नेता थे वो एक गुट में देखने लगे, तो उसका भी वो श्रेय अपने आप को लेते हैं कि उपनिवेशिक जो उनकी नियम थे, कानून थे, जिस तरह की उनकी व्यवस्था थी, उसके कारण से ऐसा हुआ, भारत के राष्ट्रवाद का उदय हुआ, वो अपने आप को कारण मानते हैं। ठीक है, आ, सारे नेता इकट्ठे हुए, वो अपने आप को कारण मानते हैं। पर नॉर्मली वो बेसिक चीज़ें ये दिखाते हैं कि भारत के अंदर में जो वर्ग व्यवस्था था, जो वर्ग व्यवस्था, वर्ग व्यवस्था मतलब क्या, जो आम जनता के बीच में जो उच्च और निम्न वर्ग था वो पहले से ही आपस में बटा हुआ था। ये नहीं था कि अंग्रेजों ने बांटा, पहले से ही बटा हुआ था। दूसरी चीज़ ये कि जितने भी भारत के राजनीति के अंदर में या भारत के राष्ट्रवाद के अंदर में उग्र रूप से जो कार्य कर रहे थे या जो एक्टिव रूप से कार्य कर रहे थे वो आपस में बटे हुए थे, विभिन्न विभिन्न गुटों में बटे हुए थे। कोई बंगाल में था तो अपना बंगाल में एक पर्टिकुलर पार्टी बनाकर रह रहा है, कोई दिल्ली में है तो दिल्ली में बनाकर रह रहा है। ठीक है, तो इस तरह से अलग अलग ग्रुपों में बटे हुए थे और सबका अलग अलग मोटिव था, तो उस हिसाब से वो वर्क कर रहे थे। ठीक है, समझ में आता है। इसके साथ साथ ही वो कहते हैं कि उपनिवेशिक शासनकाल में साम्राज्यवाद और भारतीय जनता के बीच अंतर्विरोधी नहीं था। देखो यहाँ पे Cambridge school के द्वारा ये साफ करने की कोशिश की गई कि भैया आपके जो राष्ट्रवाद के विचारक थे वो ये दिखा रहे हैं कि राष्ट्रवाद और साम्राज्यवाद एक दूसरे के विरोधी हैं, जनता और औपनिवेशिक सरकार एक दूसरे के विरोधी हैं, पर ऐसा रियलिटी नहीं है। ठीक है, उन्होंने ये दिखाने की कोशिश करी Cambridge school ने कि राष्ट्रवाद और साम्राज्यवाद एक दूसरे के विरोधी नहीं है, साथ साथ में जो आम जनता है, ठीक है, वो सरकार की विरोधी नहीं है। ठीक है, वो सरकार के समर्थन में इस तरह से ये मानने की कोशिश की गई, ऐसा दिखाने की कोशिश की गई, बताने की कोशिश की गई। ठीक है, भारतीय राष्ट्रवाद उपनिवेशिक शोषण के विरुद्ध भारतीय जनता का संघर्ष नहीं था। ठीक है, जैसे जो भारतीय राष्ट्रवाद का उदय हुआ, बोला जाता है कि उपनिवेशिक सत्ता के कारण हुआ।
तो यहाँ पे जो आम जनता का संघर्ष था ना, उसमें कहीं भी भारतीय राष्ट्रवाद का रोल नहीं था, ये माना गया अंग्रेजी सरकार के द्वारा। उपनिवेशिक शोषण का कोई रोल नहीं था, ये माना गया, ठीक है। कई बार ये कहते हैं लोग, ठीक है, कल कई सारे इतिहासकार यहाँ पे ये कहते हैं Cambridge School के कि जैसे औपनिवेशिक सरकार क्या कर रही थी, शोषण कर रही थी आम लोगों का, ठीक है। और हमें ये बताया जाता है कि शोषण करने के कारण से जितना दबाव बनाया गया अंग्रेजी सरकार के द्वारा, शोषण किया गया, धन निकासी की गई, अलग अलग तरीके से प्रताड़ित किया गया, इन सभी कारणों के कारण से भारत के अंदर में राष्ट्रवाद का उदय हुआ और उसने सत्ता परिवर्तन की लहर चलाई। पर Cambridge School के इतिहासकारों का मानना है ऐसा बिल्कुल भी नहीं था भाई, ठीक है, ये सारा गलत है। जो मतलब ये जो मेन कारण था ना, वो भारतीय राष्ट्रवाद के कारण से नहीं था या फिर अंग्रेजी शोषण, औपनिवेशिक शोषण के कारण से नहीं था, उन्होंने ये मानकर चलते हैं। वो कहते हैं कि अंग्रेजी शासकों के कुछ हासिल कर लेना कि भारतीय हो, मतलब ये नॉर्मली जो ये हुआ ना सत्ता के अंदर में परिवर्तन, ठीक है, और जो आम जनता का संघर्ष रहा, वो रीज़न क्या बनता है कि उनकी खुद एक अंदर से होड़ थी कि हमें कुछ प्राप्त करना है, कुछ हासिल करना है, किससे, तो अंग्रेजी सरकार से, जिसके कारण से ये सत्ता का परिवर्तन शुरू होता है और यहाँ पर राष्ट्रवाद का बहुत बड़ा रोल देखने के लिए मिलता है, ठीक है, समझ में आता है। इस पूरे टॉपिक के अंदर में Cambridge School क्या कर रहा है, एक तरह से मैंने स्टार्टिंग में बताया आपको कि Cambridge School की जो विचारधारा है वो बहुत ज़्यादा उपनिवेशवादी, साम्राज्यवादी से प्रभावित है। तो उन दोनों को एक एज अ लॉयर डिफेंड कर रहा है कि ये ऐसे थे, ठीक है, आप गलत हो, यहाँ पे आपके अंदर कमियां हैं, मेरे अंदर कमी नहीं है। वो अपने आप को डिफेंड कर रहा है कि मैं तो शरीफ था, इस तरीके से टोटल यहाँ पे दिखाने की कोशिश की जा रही है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे आगे कहते हैं कि राष्ट्रीय आंदोलन के जो बड़े नेता थे वो आदर्शों से प्रेरित नहीं थे, वो किसी आदर्श को नहीं मानते थे, किसी आदर्श से प्रेरित नहीं थे जिसके कारण से वो भारत को आज़ाद कर रहे हैं, ठीक है। वो कहते हैं कि सत्ता और भौतिक जो उपलब्धि थी उसके कारण से वो जो उसके मूल्य थे, भौतिक उपलब्धियों की सत्ता की जो मूल्य था उसके कारण से वो भारतीय राष्ट्रवाद को इतना बढ़ा के दिखा रहे थे या इतना उग्र थे वो उस चीज़ों के लिए, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं था कि वो किसी नेता से, किसी चीज़ से इंस्पायर थे या देश से बहुत ज़्यादा प्यार था, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। वो ये कहते हैं कि जो सत्ता की उपलब्धि है, ठीक है, या सत्ता मिलना है, जो कुर्सी मिलनी है, उसके कारण से सारा कुछ हो रहा था। और कई जगह पे जब आप एनालाइज करोगे खुद भी बाय सेल्फ your analyse करोगे जब आप, तब आपको ये चीज़ें कथना ना सच होते हुए दिखेंगी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं किसी को यहाँ पे कंट्रोवर्सी के अंदर में शामिल नहीं करना चाहूँगा, बट फॉर एग्जाम्पल जवाहरलाल नेहरू और मोहम्मद अली जिन्ना, देश का बंटवारा हुआ, रीज़न सबसे बड़ा ये रहता है कुर्सी, कुर्सी को ही माना गया, शासन सत्ता को ही माना गया, जो इस कथन को बहुत हद तक 99.9% तक सही साबित करते हैं। और ऐसे हज़ारों एग्जाम्पल मैं आपको दे सकता हूँ जहाँ पर ये कथन सही होता है, ठीक है दोस्तों। तो ये Cambridge School की भारतीय इतिहास लेखन के ऊपर में विचारधारा था। इसके अंदर में और भी बहुत कुछ आता है, मैंने थोड़ा सा बताया आपको भारतीय एंगल से, ठीक है। इसके अंदर में आप अगर जब आंसर लिखोगे तो अलग-अलग इतिहासकारों का क्या मानना था, अनिल शील ने क्या कहा, गे-, गेलघर ने क्या कहा, ठीक है, रॉबिन्स ने क्या कहा, अलग-अलग जो इतिहासकार थे उनके द्वारा क्या बोला गया, Cambridge School को किस तरह से दर्शाया गया, ठीक है, भारत के अंदर में उन्होंने किस प्रकार से केस स्टडी किया, अलग-अलग राज्यों के अंदर में किस तरह से जाकर बोला चीज़ों को, वो आपको बताना पड़ेगा, जिसके बाद आपको एक अच्छा खासा नंबर मिल जाएगा। बेसिक चीज़ें जो थी, जो इंपॉर्टेंट था भारतीय इतिहास के संदर्भ में, वो मैंने आपको यहाँ पर क्लियर किया। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best. और अगर आपको और भी कोई टॉपिक है आपके पास जो आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट करिएगा, मैं उस टॉपिक पे भी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। तो friends thank you so much, bye bye, take care, all the best.